हलो दोस्तों टेक जैक में फिर सबको बाश स्वागत करता हूँ मैं हो जाकीर दोस्तों आज आपको दिखाने वाला हूँ आप Android A.N.7.0 Nogat के जैसे Quick Reply या फिर Direct Reply अपने Lower Android Version, Lollipop या फिर Marshmallow पर कैसे कर सकते हैं जैसे कि आप किसी एप में busy होते हैं या फिर YouTube में वीडियो देख रहे होते हैं लेकिन आपका message आते हैं और आप उन्हें reply करने के लिए पहले आप जो app यूज कर रहे थे उसे minimize करना पड़ता है या फिर close करना पड़ता है फिर आपको WhatsApp हो या फिर message app हो वहाँ पर जाके आपक message तो चलिए दोस्तों देखते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आपको बात कहना चाहूंगा आपने अगर टेक जैक चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि हैं तो नीचे रेट सब्सक्राइब बन पर क्लिक करके जल्द से सब्सक्राइब कर लिजे टेक यू तो दोस्तों फास्ट आपको एक एप डाउनलोड करना है एप का लिंक आपको डेस्किप्सर में मिल जाएगा आप सिंप्ली वहां से डाइरेक्ली डाउनलोड कर लीजिए उसके बादी एप को उपन कीजिए और यह जो जो पर्मिशन के लिए पुछता है आप सिंप्ली उ के बाद देखिए तो उसके बाद ये कुईक डिप्लाई एप ओपन कीजिए और यहां पर देखिए फास्ट अप्सन फीचर्स और यहां पर देखिए फ्लोटिंग चैट हीट्स इसे आउन करने से क्या होते हैं जैसे कि आप यूट्यूब में वीडियो देख रहे होते हैं फ्लोटिंग पर क्लिक करने से यहां पर एक चैट विडियो ओपन हो जाते हैं और आप यहां से डिप्लाई कर सकते हैं यह अपका वेस्ट फीचर्स मुझे यही लगते हैं और देखिए जो सेकेंड और थार्ड अपसों है क्विक रिप्लाई नोटिफिकेशन और चैट करते हैं वो कॉंटक्ट हमेशा आपका नोटिफिकेशन पैनल में रहे जाएंगे और हमेशा आप उसके टैप करते हैं वहाँ पे एक चैट विंडो ओपन हो जाएंगे और आप डिप्लाई कर सकते हैं और जब भी आपका मैसेज आएंगे तो आपका यह कुईक रिप्लाई हैं मुझे लगता है यह वीडियो से आपका काफी हेल पर जाएगा क्योंकि आप फेस्बूक या फिर वाट्साप की जिसे भी यह कुईक रिप्लाई कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो को जरूर से लाइक कीजिए और सेयर कीजिए और कुछ सवाल या सुल जाब है तो तक लिबाई तेके